हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल घर की रसोई में। आज हम आप सभी के सामने लेकर आई हूँ एकदम परफेक्ट डिलीशियस रेसिपी। बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली रेसिपी है ये, जिसे बच्चे अक्सर ऑर्डर करने की फरमाइश करते रहते हैं। ये है कैप्सिकम अनियन चीज़ पिज़्ज़ा की रेसिपी। मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली में। बेल आइकन को ऑल पे कर दें ताकि आने वाली वीडियो आपको जल्दी मिल सके। तो अब मम्मियों को चिंता करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब बाहर जैसा पिज़्ज़ा घर में ही बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से। आज हम आप सभी को माइक्रोवेव में किस तरह से पिज़्ज़ा बनाया जा सकता है वो बताने वाले हैं कि माइक्रोवेव में भी oven जैसा ही बिल्कुल अच्छा और टेस्टी पिज़्ज़ा बनाया जा सकता है, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए पिज़्ज़ा बनाना शुरू करते हैं। पिज़्ज़ा बनाने के लिए हम पिज़्ज़ा बेस लेंगे। पिज़्ज़ा बेस को लेकर एक प्लेट पे रखेंगे और प्लेट पे घुमाते हुए चाकू को बीच में करते हुए उसको काट लेना है। बीच से दो भाग में इसको काटना है। पिज़्ज़ा बेस को अगर हम दो भाग में काट लेते हैं तो पिज़्ज़ा बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। जिस तरह से हम काटना दिखा रहे हैं ठीक उसी तरह से पिज़्ज़ा बेस को काटेंगे बीच से दो भाग में। देखिए इस तरह से हमें अलग करना है। पिज़्ज़ा बेस को दो भाग में करने के बाद ऊपर वाले भाग को हम अलग रख देंगे और नीचे के भाग में थोड़ा सा बटर लेके हम लगा देंगे अच्छे से, ताकि पिज़्ज़ा जो है सूखा ना लगने पाए बनने के बाद। पिज़्ज़ा बेस पर बटर लगाने के बाद अब हम इस पर चीज़ स्प्रेड को अच्छे से लगाएंगे। चीज़ स्प्रेड को हर तरफ से पिज़्ज़ा बेस पे लगा देंगे। अगर आप भी इस रेसिपी को देखकर घर में ट्राई करते हैं तो आपका भी पिज़्ज़ा बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनने वाला है और आपका भी बच्चा बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगा, क्योंकि ये पिज़्ज़ा बिल्कुल ही बाहर की तरह लगता है। चीज़ स्प्रेड लगाने के बाद अब हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। पिज़्ज़ा सॉस को भी हम ठीक उसी तरह से लगाएंगे जैसे हमने चीज़ स्प्रेड को लगाया है। अभी तक हमने वन टीस्पून चीज़ स्प्रेड लगाया है और वन टीस्पून से थोड़ा कम पिज़्ज़ा सॉस लगाया है। पिज़्ज़ा सॉस लगाने के बाद अब हम इसमें सारे सामान आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जैसा आपका टेस्ट हो उसी हिसाब से इसको आप मैनेज कर सकते हैं। अब हम इसमें वन टीस्पून तक मेयोनीज़ को लगाएंगे, इसको भी उसी तरह से पूरे पिज़्ज़ा बेस पे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। ये सारी चीज़ें हमें किनारों पे भी अच्छे से लगाना है, क्योंकि किनारे पे अगर नहीं लगा होगा तो वो बच्चे खाते नहीं हैं और छोड़ देते हैं। इसलिए हर तरफ अच्छे से लगाने के बाद अब हम इस पर मोज़रेला चीज़ को घिस देंगे। मोज़रेला चीज़ आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं। अब जो हमने पार्ट अलग रखा था उसको रखने के बाद ठीक वही प्रोसेस जो नीचे वाले बेस पे अपनाया था उसको हम ऊपर भी इसी तरह से लगाएंगे। पहले थोड़ा सा मक्खन लगाया है, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा, और अब हम इसमें पिज़्ज़ा सॉस लगाएंगे। चीज़ों को आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इस पर मेयोनीज़ लगाएंगे। एक चम्मच मेयोनीज़ को भी हम उसी तरह से पिज़्ज़ा बेस पे स्प्रेड कर देंगे, अच्छे से फैला देंगे। पिज़्ज़ा बेस पर मेयोनीज़ को अच्छे से लगाने के बाद अब हम इसमें चीज़ को कद्दूकस की मदद से घिस देंगे। चीज़ को जितना आपकी इच्छा करे उतना कम या ज़्यादा कर सकते हैं। सारा चीज़ एक बार में नहीं डालेंगे, थोड़ा चीज़ रोक लेंगे। अभी हम इसमें जो हमने वेजिटेबल यूज़ कर रहे हैं, कैप्सिकम और अनियन, उसको थोड़ा सा डालेंगे और उसके बाद फिर से चीज़ को घिसेंगे। वेजिटेबल आप अपनी मनपसंद की इसमें यूज़ कर सकते हैं। कैप्सिकम के हमने छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए हैं और प्याज के थोड़े बड़े-बड़े टुकड़े किए हैं और उसके एक-एक छिक्कल को निकाल कर हम पिज़्ज़ा में डालेंगे। अब उसके ऊपर से फिर से हम चीज़ डाल देंगे। देखिए इस तरह से हमें चीज़ को डालना है। चीज़ आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, जैसा आप खाना पसंद करते हो। अब हम इसमें काली मिर्च थोड़ी सी छिड़केंगे और मोटा मिर्चा, थोड़ा सा नमक छिड़केंगे। अब हम पिज़्ज़ा पर ऑरिगेनो सीजनिंग डालेंगे। पिज़्ज़ा पे अब सारी चीज़ें पड़ चुकी हैं और पिज़्ज़ा अब माइक्रोवेव में जाने के लिए रेडी है। माइक्रोवेव में पिज़्ज़ा रखने से पहले हमने माइक्रोवेव को एक मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था। अब हम उसमें पिज़्ज़ा को रख देंगे। पिज़्ज़ा हम इसमें चार मिनट के लिए रखेंगे। हमने एकदम से चार मिनट नहीं लगाए थे, पहले हमने दो मिनट लगाया था, बीच में चेक कर लिया, उसके बाद दो मिनट फिर लगा दिया। तो टोटल चार मिनट के लिए आप पिज़्ज़ा को माइक्रोवेव में सेट करके रख सकते हैं। जैसा oven में पिज़्ज़ा बनता है बिल्कुल उसी तरह का पिज़्ज़ा हम माइक्रोवेव में भी बना सकते हैं। देखिए चार मिनट हो गए हैं और पिज़्ज़ा देखिए एकदम रेडी है। देखिए कितना अच्छा पिज़्ज़ा बनकर तैयार हुआ है। पिज़्ज़ा पे चीज़ एकदम बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है। देखिए बिल्कुल लग रहा है ना बिल्कुल डोमिनोज़ जैसा पिज़्ज़ा। तो इसी तरह का पिज़्ज़ा आप माइक्रोवेव में भी आसानी से बना सकते हैं। तो पिज़्ज़ा बनकर रेडी है। अब हम पिज़्ज़ा को चार भागों में कट करेंगे। मेरे बेटे को पिज़्ज़ा बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आज हम, आज हमने अपने बेटे के लिए ये पिज़्ज़ा बनाया है। मेरा बेटा पिज़्ज़ा खाने के लिए बिल्कुल उतावला हो रहा है।
अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली में। बेल आइकन को ऑल पे कर दें ताकि आने वाली मेरी वीडियो आपको पहले मिल सके। एक बार इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।